हर्याना के गन्नोर के बड़ी गाउं के पास जिटी रोड पर स्विफ्ट डिजायर कार में आग लगने से कारोबारी जिन्दा जल गया 20 मिनट तक कार जलती रही कार के आधार पर पूलिस ने कारोबारी की पहचान की है शब को सोनिपत के सिविल अस्पताल में रखवाया गया है परिजनों ने शोट सर्किट के कारण कार में आग लगने का शक जताया है आपको बता दे कि समालखा निवासी 27 वर्सिय वासु जैन अंसल में रहता था उसका बरसत रोड पर वेस्ट का कारोबार था वह सुभे करीब 11 बजे घर से दुकान पर आया था दोपहे डेड़ बजे पतनी पूजा ने खाने के लिए फोन लगाया तो बोला कि कार की सर्विस कराने जाना है चार बज जाएंगी तुम खाना खा लेना और दवा ले लेना शाम पांच बजे परिजनों को सूचना मिली कि बड़ी गाउं के पास दिल्ली से पानिपत लाइन की सर्विस रोड पर कार में आग लगने के कारण वासू की मोथ हो गई तब परिजन मोखे पर पहुची ताव शिव कुमार ने पूलिस को दी शिकायत में लिखा कि उनको शक है कि कार में शोट सर्किट होने के कारण आग लगी है वासू की डेट बोडी पूरी तरह से जलने के कारण पहचानने लाइक नहीं है इसलिए पोस्ट मार्णम टेस्ट करवा कर मोथ की वजह का पता लगाया जाएगा वासू समाल्खा में गुड मंडी में रहता था उसकी दो मार्च को पूजा नाम की यूवती से शादी हुई थी समाल्खा का घर बेच कर अंसल में घर खरीदा था होली के बाद तेरा मार्च को परिवार अंसल में शिफ्ट हुआ था करीब पांच महा पहले पिता सुनील जैन की बिमारी के कार्ण मोथ हो गई थी अब घर में वासू के अलावा उसकी मा इंदू जैन और उसकी पतनी रह रही थी पतनी पूजा गर्बवती है और नवंबर में उसकी डिलीवरी होनी है मोथ की खबर के बाद परिवार में मातम का महुल है देर रात तक पतनी और मा को वासू की मोथ की जानकारी नहीं दी गई दो बहनों में वासू इकलोता भाई था उसकी एक वेहन दिली और दूसरी पा मोबाइल भी बंद आया उधर कार में आग लगने के बाद रहागीरों ने भी बुझाने का प्रियास किया लेकिन लप्ते बहुत तेज थी बाद में पुलिस ने दमकल गाड़ी को मोके पर बुलाया और आग बुझाई कार में कंड़क्टर वाली सीट के पास जला हुआ श असे ही लेटेस दोबरे पाने के लिए बैल इकन को क्लिक करें हमारे चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें धन्यवाद उन्यवाद